Welcome friend our YouTube channel technician spot. दोस्तों Technician Spot पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, जो कैंडिडेट्स प्रिंटिंग से रिलेटेड बुक्स परचेज करना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ से डिटेल देख सकते हैं। वहाँ से आपको e-book कैसे परचेज़ करनी है सारी डिटेल मिल जाएगी। तो आप अगर आपको प्रिंटिंग से रिलेटेड e-book परचेज़ करनी है, इस e-book में आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिल जाएंगे और उसके साथ साथ दो मॉडल पेपर भी मिल जाएंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और आपको प्रीवियस क्वेश्चंस भी, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। तो ये बहुत सारे क्वेश्चंस आपको e-book में मिल जाएंगे। अगर आपको e-book परचेज़ करनी है तो आप जल्दी से जल्दी परचेज़ कर लीजिए। आपका एग्ज़ाम जो सीएनपी का लगा हुआ है वो आपका 4 मार्च को एग्ज़ाम है दोस्तों। तो ध्यान से थोड़ी सी तैयारी आप करना स्टार्ट कर दीजिए। क्वेश्चंस को ध्यान से समझिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 71 है। इस ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोस अब पहले भी कवर कर लिए हैं, पर अभी मैं सेपरेट वीडियोस लेके आ रहा हूँ हिंदी के students के लिए और इंग्लिश के स्टूडेंट्स के लिए अलग। तो ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़िएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है कि प्रेस सीट पर स्वीकार्य छवि प्राप्त करने के लिए प्रेस पर छवि वाहक को माउंट करने से लेकर तैयारी, सभी तैयारी होती हैं। ऑप्शन है तैयार करें, बी बाहर निकालना, सी अनुमान या जॉब शेड्यूल। देखिए आउट करना होता है या आपका प्रिपरेशंस, तैयार करें मतलब प्रिपरेशंस करना। तो इसका ऑप्शन जो ए है उसका राइट आंसर होगा तैयारी करें। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Question number 72। Question number 72 कह रहा है कि प्रारंभिक प्रेस सेटअप के लिए उपयोग की जाने वाली अंतिम सीट के समान वजन और सतह की फिनिश वाली सीट को कहा जाता है। ये पैकिंग सीट, बी कंप्लीट चादर सीट, कंप्लीट सीट्स, थ्री, ठीक है, कंप्लीट सीट्स या मास्किंग सीट या प्रूफिंग सीट। इसका option B is a right answer होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा उस फीडर का नाम जो फ्रंट सेपरेशन सिद्धांत पर कार्य करता है। देखिए ये अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा भी जा सकता है कि इस फीडर का नाम बताओ जो फ्रंट सेपरेशन के सिद्धांत पर कार्य करता है। एक ऑप्शन है stream feeder, B single sheet feeder, C option है निरंतर कंटिन्यूअस फीडर और ऑप्शन डी है वैकल्पिक अल्टरनेट फीडर। ठीक है दोस्तों, इसको अल्टरनेट फीडर भी बोलेंगे, हिंदी में इसको वैकल्पिक फीडर बोलेंगे। तो ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर होगा सिंगल सीट फीडर जो होता है वो फ्रंट सेपरेशन सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन बी जो है उसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number 74। Question number 74 बोल रहा है ऑफसेट मशीन में पाए जाने वाले ऑफसेट मशीन में पाए जाने वाले रोलर्स के नाम जो प्रिंटिंग प्लेट के सीधे संपर्क में होते हैं। ठीक है दोस्तों, जो ऑप्शन मशीन होती है उसमें जो रोलर्स होते हैं उसमें आपका कह रहा है कि जो प्रिंटिंग प्लेट के सीधे संपर्क में होते हैं उनको क्या कहते हैं। एक फॉर्म रोलर है आपका, डॉक्टर रोलर्स है, है ना, ब्लैंकेट सिलेंडर्स ये वगैरह आपको मैंने ये पढ़ाए हुए हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन सी जो है आपका फॉर्म रोलर, वो राइट आंसर होगा। फॉर्म रोलर जो होते हैं वो प्रिंटिंग के डायरेक्ट टच में होते हैं। ठीक है दोस्तों, प्रिंटिंग प्लेट के डायरेक्ट टच में होते हैं। ठीक है, option C is right answer होगा फॉर्म रोलर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number seventy five. Seventy five question कह रहा है कि कौन सा कथन ऑटो प्लेट लोडिंग के बारे में सही है। फर्स्ट है कि प्लेट चेंज ओवर सभी, देखिए इसको देखिए क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो इसको ध्यान से समझिएगा दोस्तों। इसमें बहुत ही सिंपल दिया होता है पर थोड़ी सी दिक्कत में आप या थोड़ा सा असावधानी आप बरतते हैं तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाता है। इसलिए इस क्वेश्चन को ध्यान सुनिएगा कि प्लेट चेंज ओवर सभी प्रिंटिंग यूनिट में एक ही समय में हो सकता है। दूसरा है ऑपरेटर को गार्ड को उठाना होता है और प्लेट के लीड किनारे को क्लैंप में लगाना होता है। और तीसरा ऑप्शन है ऑपरेटर संबंधी कोई त्रुटि नहीं होगी। तो केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या उपरोक्त सभी एक, दो और तीन या केवल एक और दो। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर होगा कि फर्स्ट और सेकंड जो है ये सही है कि प्लेट चेंज ओवर सभी प्रिंटिंग यूनिट में एक समय में हो जाता है और गार्ड को उठाना होता है ऑपरेटर्स को, तो इसीलिए प्लेट और लीड के किनारे पे क्लैंप को लगाना होता है। ठीक है दोस्तों, तो option B is a right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स। देखिए ये क्वेश्चंस यहाँ पर डाला तो गया है पर ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं रहेगा। यहाँ पर आपको मैं थोड़ा सा मोटा मोटा बता देता हूँ कि ये एक जीएसएम पेपर है, वन ट्वेंटी जीएसएम पेपर। देखिए इस सबका क्वालिटी होती है। जीएसएम का आपको अगर <laughs> फुल फॉर्म नहीं मालूम है तो मैं बताता हूँ, ग्राम सीट ग्राम स्क्वायर पर मीटर ऐसा होता है, ग्राम स्क्वायर एम एम है ना। तो यहाँ पर, यहाँ पर जीएसएम का फुल फॉर्म भी आपको मैंने बहुत बार पढ़ाया हुआ है। जीएसएम का जिन कैंडिडेट्स को मालूम है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ये पंपलेट्स छाप रहा है, सोलह सौ, सोलह हज़ार के करीब इसका एक आकार दे दिया है। अब कह रहा है कि प्रेस की लागत कितनी होगी। तो देखिए दोस्तों, <clears throat> इसका सिंपल सा वर्कलोड से फॉर्मूला होता है, पर इस तरीके के क्वेश्चन बहुत बार नहीं पूछे जाते हैं, इसलिए इसको आप इग्नोर कर सकते हैं। इसका ऑप्शंस मैं बता देता हूँ कि अप्रॉक्स बीस हज़ार के करीब आएगी इसकी लागत।
नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन। कोई भी कण जो ब्लैंकेट या प्लेट से चिपक जाता है, जो एक अपूर्णता को मुद्रित पृष्ठ पर स्थानांतरित करता है, कहलाता है चकिंग, पिलिंग, हिक्की या भूत। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ हिक्की जो है वो राइट आंसर होगा इसका कि जो कण होते हैं ये चपक जाते हैं और उसको मुद्रित पृष्ठ पर स्थानांतरित भी करता है और कहलाता है हिक्की। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट। देखिए सेवेंटी एट क्वेश्चन जो है वो भी आपका ऑप्शनल क्वेश्चन है, मतलब आपके चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें से सही विकल्प आपको चुनना है। तो यहाँ पर ध्यान रखिए कि कह रहा ऑफसेट प्रिंटिंग में प्रिंटिंग समस्या, प्रिंटिंग प्रॉब्लम जो होती है ब्लाइडिंग का के कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? फव्वारे के गोल के अतिरिक्त गोंद या अतिरिक्त फाउंटेन रोलर्स या फव्वारा समाधान बहुत अम्लीय। तो ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन डी जो ऑप्शन वन एंड थ्री है वो राइट आंसर होगा। जो प्रिंटिंग समस्या होती है किसके किसकी वजह से होती है, तो देखिए जो फाउंटेन्स होता है, फाउंटेन सोल्यूशन जो होगा वो कैसा रहता है, एसिडिक हो, और दूसरा कि फव्वारे के गोल में अतिरिक्त गोंद हो। ठीक है दोस्तों, तो ये ऑप्शंस दो इज़ अ राइट आंसर होंगे। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number seventy nine. Seventy nine question कह रहा है कि टिंटिंग, देखिए टिंटिंग छपाई क्या होती है ये आपसे पूछ सकता है कि टिंटिंग जो छपाई की समस्या को दूर करने के लिए कौन सा उपाय चुने, मतलब कौन सा उपाय होना चाहिए। टिंटिंग की, टिंटिंग एक प्रॉब्लम है छपाई की समस्या में, उसको कैसे दूर करते हैं। देखिए फव्वारे के गोल के पीएच को जांच के या जो फव्वारे का घोल है उसके पीएच को जांच के या कील बढ़ाने के लिए वार्निश लगाएं या नमी प्रतिरोधी स्टॉक का उपयोग करके। तो यहाँ पर देखना है दोस्तों, एक और दो दोनों चीज़ें कर सकते हैं, कील बढ़ाने के लिए वार्निश लगाएं और उसका पीएच चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number eighty. Question number eighty कह रहा है कि स्याही परिवहन के लिए रोलर्स की विफलता को आमतौर पर जाना जाता है, ए सूजन, बी भूत, सी मॉटलिंग या ग्लेजिंग। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। थोड़ा सा यहाँ आपका ऑप्शन गलत छप गया है तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर option D is a right answer होगा, glazing. Glazing is the right answer किसके लिए, स्याही परिवहन, मतलब जो इंक है उसको एक जगह से दूसरे जगह के लिए रोलर्स की, की विफलता को आमतौर पर ग्लेजिंग के रूप में जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, अगर ग्लेजिंग होगा तो कहा, क्या कहा जाएगा कि जो अपनी इंक है वो ट्रेवल कर रही है रोलर्स पे, तो वो किस प्रॉब्लम की वजह से ट्रेवल नहीं करवाती है या जो प्रॉब्लम होती है उसको बोलते हैं ग्लेजिंग। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपको अभी भी आपने अगर प्रिंटिंग से रिलेटेड e-book नहीं खरीदी है, अगर आपको e-book खरीद के और अच्छे से तैयारी करनी है तो आप e-book भी परचेस कर सकते हैं। Thank you friend, thank you for.